सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्लोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दूस्तों बेंचमार्क्स के बारे में तो आप सभी व्यूवर्स जानते ही होंगे यहाँ पर इनके स्कोर से आपको मिलता है एक बेसिक आइडिया कि जो डिवाइस से उसकी परफॉर्मेंस कैसी होगी वहाँ पर आपको मिल रही है कितनी ज़्यादा पावर अब यहाँ पर दूस्तों OnePlus ने एक बार वापिस से चीटिंग की है OnePlus 3T के बाद में OnePlus 5 के साथ में जहाँ पर आपको मिलते हैं Artificially Boosted Benchmark Scores अब यह दूस्तों complete concept क्या है कैसे यह सामने आया है इसी क्या significance है और OnePlus ऐसा क्यों चीटिंग कर रहा है आज मैं आपसे इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाला हूँ नमस्कार दूस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं Technical Guru जी चलिए शुरू करते हैं दूस्तों मैं आपको देता हूँ सबसे पहले benchmarks के बारे में एक basic idea हाला कि मैं इसको लेके पहले एक video बना चुका हूँ लेकिन यहां पर दूस्तों यह जो benchmarks हैं यह आप समझी कि कुछ ऐसे software's हैं जिनको आप उन्हें phone में install कर सकते हैं Google Play Store से जो दूस्तों आपके phone के hardware को test करते हैं hardware जैसे कि आपके phone का CPU, phone का GPU, phone की RAM, phone की ROM, phone की battery वगर है और उसके बाद दूस्तों आपको देता है एक score जिससे आपको यह मालूम चलता है कि आपका device है वो competition के सामने कहां stand करता है मतलब for example दूस्तों अगर मैं आपसे बात करता हूँ Galaxy S8 की तो वो definitely Xiaomi Redmi Note 4 से बढ़िया है because वहाँ पे आपको बहतर CPU मिल रहा है, बहतर GPU मिल रहा है बहतर दूस्तों वहाँ पे RAM या ROM वगर है तो ऐसे में आपको एक number मिलता है जिससे आप यह मालूम करते हैं आपको फोन है वो competition के सामने उससे बहतर है या फिर उससे कमजोर है अब दूस्तों यहाँ पे जो benchmark के applications हैं वो तरह तरह की होती है कुछ जो है वो है specific phone के सिर्फ एक part के लिए for example सिर्फ graphics के लिए या फिर सिर्फ storage के लिए या फिर सिर्फ battery के लिए और बहुत सारी ऐसी हैं जो आपके phone को on a whole test करती है और उसके बाद बताती हैं कि यह है इसका combined score अब यहाँ पर दोस्तों Geekbench है, Antutu है, GFX Bench है, Neenamark है, 3D Mark है, Android Bench है, Velamo वगरे है जो अलग-अलग benchmarks हैं और आपको अलग-अलग तरीके से बताएंगे कि आपके phone का score है, वो कितना निकल के आ रहा है अब यहाँ पर दोस्तों जो benchmarks हैं, वो एकदम ऐसा एक mark नहीं होता है कि भाई हाँ, जिसका benchmark अच्छा, वो जो phone है, वो real life में भी अच्छा जलानी है, बाद में आपको तैरना है, बाद में आपको पहाड पे चड़ना है, बाद में आपकी race खतम हो जाएगी अब यहाँ पे आप दोस्तों उस race को दौड रहे हैं, आपने एक 2 मिनिट के अंदर, 10 मिन के अदर आपने race कम्प्लीट कर ली अब मैं दोस्तों आपको उस time पे देता हूँ, for example, अगर ड्रग्स, तो ऐसे में आपकी performance बढ़ जाएगी सिर्फ उस race के लिए तो ऐसे में मैं तो जज़ करूँगा कि हाँ, आपने जो race है, बहुत यह तीज़ी से completely समदलब, आप तो champion मन जाओगे लेकिन जब मैं आपको दुबारा उस race में आने को कहूँगा, अगर आपके पास में drugs नहीं है, तो यहाँ पे आपकी जो performance है, वो उतनी इची नहीं होने वाली है लेकिन उसके बाद में वो पकड़े गए और उसके बाद दुबारा नहीं किया, लेकिन यहाँ पे OnePlus ने दुबारा एक बार ऐसा किया है, OnePlus 3T के बाद में, जहाँ पे आपको benchmarks में नकली तरीके से artificially boosted scores देखने को मिलते हैं, अब यह दुसरों complete concept ही काम कैसे करता है, कि जो आपके phone की ROM है, उसको ये मालूम चलता है, कि हाँ अभी आप ये benchmark run कर रहे हैं, तो उस time पे दोस्तों वो जो CPU की frequencies है, उनको बढ़ा देता है इस तरीके से, कि जो आपको benchmark से वहाँ पे मिलेगी सब से बढ़िया performance और आप ये देखेंगे, कि भाई, Snapdragon 835 तो OnePlus 5 में भी है, Snapdragon 835 तो Xiaomi Mi 6 में भी है, Snapdragon 835 तो Galaxy S8 में भी है, लेकिन यहाँ पे जो आपको scores देखने को मिल रहे हैं, वो OnePlus 5 का सबसे ज्यादा है, इसका मतलब ये सबसे powerful device है, अब यहाँ पर दोस्तों ये जो चीज है, ये आपने बहुत सारे reviews में देखा होगा, जहाँ पर जो reviewers हैं, वो benchmark के source दिखाते हैं, तो हाना कि उनके गलती नहीं है, पर उनको मालूम ही नहीं है, कि भाई, अंदर क्या चल रहा है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों नों XDA developers हैं, उनके बास जब आया OnePlus 5 review के ले तो नोंने ये करीब करीब सिर्फ 25% ही काम करेगी full frequency पे, तो इसका मतलब ये हुआ, कि आपको मिलेंगे boosted scores, अब boosted scores का मतलब ये है, कि ये एक तो buying decision जो है, वो change करते हैं, बिकास लोग समझते हैं, अच्छा ये तो Galaxy S8 से ब्यादा powerful है, जबकि अगर दोनों में 835 है, दोनों अच्छे phones ह इसका मतलब OnePlus को extra क्यों ऐसा करना पड़ रहा है, कि वो लोगों को एक नकली तरीके से message देना चारा है, कि हमारे जो phone है, वो सबसे powerful है, भाई जो phone है, वो बहुत अच्छा है already, phone में आपको एक बहुत ही कमाल का hardware मिल रहा है, जो price है, वो बहुत ही कमाल की है, तो ऐसे में अगर इन benchmarks की बात करें, तो ये real life में आपका phone कभी भी full frequency पैसे काम नहीं करने वाला है, जबकि OnePlus 7 ला statement ये दिया, कि हम सिर्फ ये दिखाना चाह रहे हैं customers को, कि जो हमारे phone का hardware है, वो कितना powerful है, अरे भाई, 835 बिल्कुल powerful है, लेकिन ऐसे में नकली तरीके से benchmarks को बढ़ाना जिसके बाद में आपको मिलेंगे कुछ better results, अगर आप compare करेंगे similar hardware वाले किसी भी phone के साथ में, जो कि नहीं होना चाहिए, आप दुस्तों मुझे बताइए नीचे comments में कि क्या आप benchmark से भुरुसा करते हैं, मतलब बहुत सार दोसा ऐसे reviews सामने हैं, जहां पर आपको benchmarks दिखा यहां है, यह बात गलत है, यह concept गलत है, तो यहां पर एकशी डेलर पर से दोस्तों बहुत ही कमाला काम किया, उनको salute है, कि उन्होंने पता लगा कि बता दिया कि आखिर OnePlus 5 में जो हो रही है benchmark में, फोन अच्छा है, फोन स्टेबल है, फोन कमाल का होगा, आप ले सकते हैं, ल दोस्तों, फिलाल के वीडियो में इतना ही, देखिलें आपका बहुत बहुत धन्यवाद, अगर आप अगर साला सुझाव हो तो आप नीचे कमेंड करना मत बुलिएगा, अगर आपने इस वीडियो को भी तक लाइक के शेर नहीं किया, तो लाइक बिर दीजिए, शेर भी क बुलिएगा, क्योंकि मैं अपने रोजाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ, फिलाल के लिए इतना ही दोस्तों, जै हिंद, वन दे मातरम